स्टूडेंट्स, आज सामान्य ज्ञान general study में हमारा टॉपिक भारत के vanaspati pradesh या भारत में प्राकृतिक वन पर आधारित है। स्टूडेंट्स, सभी कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम के लिए यह टॉपिक हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। सभी परीक्षाओं में इस टॉपिक से संबंधित बहुत से प्रश्न बार-बार कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। स्टूडेंट्स, भारत के vanaspati pradesh यानी भारत में प्राकृतिक वन में हम इस प्रकार से अपना टॉपिक शुरू करते हैं कि भारत को छह प्रकार के vanaspati प्रदेशों में विभाजित किया जाता है, जो इस प्रकार से हैं। नंबर एक, पर्वतीय वन। पर्वतीय वनों में हम कह सकते हैं कि हिमालय पर पाए जाने वाले वन इसी श्रेणी में आते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ 1220 मीटर की ऊंचाई तक के प्रदेश में घने और सदाबहार वन पाए जाते हैं, जो उष्ण कटिबंधीय वनों के समान है। इसमें फर्न, रोजवुड, सागौन और बांस आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स, 1220 से 2440 मीटर तक के प्रदेश में शीत कटिबंध के सदाबहार वन पाए जाते हैं, जिनमें पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष ओक और बर्च हैं। स्टूडेंट्स, 3600 मीटर तक पाए जाने वाले इन कोणधारी वनों में पाए जाने वाले वृक्ष देवदार, फर, स्प्रूस और पाइन आदि हैं। भारत के वनस्पति क्षेत्रों में दूसरा वर्गीकृत हमारा पॉइंट है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वनों में 200 सेंटीमीटर से भी ज्यादा अधिक वर्षा होती है। इनमें अधिक वर्षा तथा ताप के कारण बेल, बांस, बेंत, सिनकोना, नारियल, चपलास और शीशम आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। स्टूडेंट्स, मैं बताना चाहता हूं, सिनकोना वही वृक्ष होता है जिससे कुनीन की दवा बनाई जाती है। इन वृक्षों की पत्तियां बहुत ही चौड़ी और इनके शिखर जो हैं छतरी नुमा होते हैं। स्टूडेंट्स, ये वन असम यानी असोम हम कह सकते हैं, आधुनिक नाम जो है असम का असोम है। ये वन असोम, पश्चिमी तट, भारत के पश्चिमी तट तथा पूर्वी हिमालय में पाए जाते हैं। नंबर तीन पर आता है स्टूडेंट्स मानसूनी या पतझड़ वाले वन, जहां पर पतझड़ यानी वृक्षों के पत्ते झड़ते हैं, मानसूनी है और पतझड़ वाले वन हैं। ये वन तराई, पश्चिमी बंगाल, पूर्वी तट, बिहार, उड़ीसा आदि में पाए जाते हैं। इनमें सहतूत, महुआ, सेमल, आम और सागौन जैसे वृक्ष मुख्यतः मिलते हैं। ये वृक्ष स्टूडेंट्स वर्ष में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसीलिए इन्हें पतझड़ वाले वन या मानसूनी वन कहा जाता है। सागौन के वृक्ष महाराष्ट्र व कर्नाटक में बहुत मिलते हैं। जो वन महाराष्ट्र और कर्नाटक में पड़ते हैं, वहाँ पर सागौन के वृक्ष बहुतायत पाए जाते हैं। नंबर चार पर आता है स्टूडेंट्स घास के मैदान। ये मैदान बहुत कम वर्षा वाले स्थानों पर पाए जाते हैं, विशेषकर मध्य भारत में। इनमें मुख्य रूप से घास में मूंज, कांस और सवाई आदि घास पाए जाते हैं, जिन्हें काटकर आधुनिक समय में लोगों ने खेती के मैदान बना लिया है और इन मैदानों में खेती बहुतायत की जाती है। आज इन मैदानों में कृषि का बहुत ही बोलबाला है। स्टूडेंट्स नंबर पांच पर हम आते हैं मरुस्थलीय वनों में। मरुस्थलीय वनों को हम डेजर्ट्स फॉरेस्ट कह सकते हैं। इनमें अत्यधिक कम वर्षा होती है, इसीलिए इनकी वनस्पति मरुस्थलीय है। स्टूडेंट्स, इस प्रकार के वन पंजाब, पश्चिमी हरियाणा, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दक्षिणी पंजाब और तमिलनाडु इत्यादि क्षेत्र इनके प्रमुख क्षेत्र हैं। इनके वनों में कांटेदार झाड़ियां, कांटेदार वृक्ष और केक्टस और बबूल आदि के पेड़ पाए जाते हैं। उसके बाद में नंबर छह पे आता है डेल्टा वन या जवारीय वन भी हमें, हम इन्हें कह सकते हैं, क्योंकि बार-बार समुद्र में ज्वार आने के कारण इनका नाम जवारीय वन और भी पड़ा है। डेल्टा वन या जवारीय वनों में हम आते हैं। यहाँ की भूमि बहुत दलदली होने के कारण यहाँ पर मैंग्रोव, हेरिटीरिया तथा सुंदरी के वृक्ष उगते हैं। ये गंगा, गोदावरी, महानदी, कावेरी और कृष्णा के डेल्टाओं में पाए जाते हैं। गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा क्षेत्रों में सुंदरी वृक्ष बहुतायत पाया जाने के कारण इस क्षेत्र को सुंदरवन कहा जाता है। सुंदरवन डेल्टा जैसे आपने सुना है, सुंदरवन डेल्टा जो है वो पश्चिमी बंगाल में है। डेल्टा क्षेत्र की वनस्पति को मैंग्रोव वनों के नाम से जाना जाता है और ये बार-बार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं। तो मैंग्रोव वन जो है, हम कह सकते हैं कि डेल्टा वनों में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं और मैंग्रोव वनों की ये प्रमुख विशेषता है कि इनके तनों से जड़ें निकलती रहती हैं, जैसे हम कह सकते हैं बरगद का पेड़। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से इस तरह के वनस्पति क्षेत्र से संबंधित क्वेश्चन बार-बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। पूछ लिया जाता है कि सागौन का वृक्ष जो है वो किन किस प्रकार की वनस्पति क्षेत्रों में पाया जा सकता है, तो उसमें कोई एक या अनेक ऑप्शन हो सकते हैं। जैसे आपने इसमें देखा होगा कि सागौन का वृक्ष जो है वो पर्वतीय वनों में भी सागौन का वृक्ष पाया जाता है और सागौन का वृक्ष मानसूनी और पतझड़ वाले वनों में भी पाया जा सकता है। तो ऑप्शन में इस प्रकार से अलग अलग दो दो तीन तीन ऑप्शन देकर आपको भ्रमित किया जा सकता है। स्टूडेंट्स, इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि पूर्वी हिमालय में पाए जाने वाले वन कौन से वन हैं? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। इसी प्रकार से वो वृक्ष जिनकी पत्तियां बहुत ही चौड़ी और उनके शिखर छतरीनुमा होते हैं, किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन इसका आंसर है। इसी प्रकार से पूछा जा सकता है कि 200 सेंटीमीटर से ज्यादा वर्षा किस प्रकार के वनों में होती है? तो स्टूडेंट्स, आप समझ सकते हैं, अभी हमने स्टडी की है कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा होती है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 3600 मीटर तक पाए जाने वाले कोणधारी वन कौन से क्षेत्रों में मिलते हैं? तो ये पर्वतीय वनों में, हम कह सकते हैं कि पर्वतीय वनों में ये मिलते हैं। इसी प्रकार से पूछा जा सकता है कि सिनकोना नामक वृक्ष जो है, सिनकोना नामक वृक्ष जो है किस प्रकार के vanaspati pradesh में पाया जाता है? तो स्टूडेंट्स, सिनकोना नामक जो वृक्ष है वो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पाया जाता है। पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स कि ओक और वृक्ष का वृक्ष किस प्रकार के वनों में हमें मिलता है? तो पर्वतीय वन। स्टूडेंट्स, तरह तरह से क्वेश्चन इन्हीं चैप्टर से निकालकर हमारे समक्ष कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम में रख दिए जाते हैं। किन वनों को मैंग्रोव वनों के नाम से जाना जाता है? तो स्टूडेंट्स, आप समझ सकते हैं डेल्टा वन या जवारीय वन जो हैं वो मैंग्रोव वनों के नाम से जाने जाते हैं। तो इस प्रकार से स्टूडेंट्स तरह तरह से कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम में हमारे सामने इस चैप्टर से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम में इस चैप्टर से संबंधित सभी क्वेश्चंस का प्रश्न का आंसर आप अच्छी प्रकार से देने में सफल होंगे।